है नमस्कार भच्चो आज कि खलास में आपका स्वागत है और मैं डॉक्टर सुनलेता बरभतयां हम आप पड़ников्म आप पढ़ रहे थे हेट्रोसाइकलिक कम पाउंच हेट्रोjoy kangpliu में हमने nomenclature of heterocyclic compounds complete कर लिया था उसमें हमने चार जो types के nomenclature पढ़े थे और आज हमें individually एक-एक जो heterocyclic compound है उसको study करना है इन में से सबसे पहले जो important heterocycle हम organic chemistry में पढ़ते हैं वो पाइरोल है पाइरोल बीसी third year का में जो है बहुत important topic है और यही जो है MSC third sem में भी detail में study किया हुआ है तो पाइरोल को start करने से पहले हमें पाइरोल की introduction पढ़ना है साथ ही हम पढ़ेंगे उसकी structure और methods of synthesis और detail में हमें discuss करना है उसकी chemical properties तो हम यह chapter start करते हैं बच्चो इसमें पाइरोल में हमें सबसे पहले हम deal करेंगे introduction कहां पे उसका occurrence है पाइरोल की हमारी daily life में उसके बाद हम उसकी structure की study करेंगे किस तरह का orbital overlap होता है किस तरह की bond formation है पाइरोल में और किस तरह का structure जो overview है हमें present होता है इसके बारे में study करेंगे फिर हम कुछ method of preparation करेंगे क्या क्या common methods हैं जिसके तरह हम पाइरोल के synthesis कर सकते हैं next हम उसकी physical properties के बारे में discussion करेंगे कि जो क्या order है और क्या उसकी appearance है और किस form में हमें पाइरोल उपलब्ध होता है हम उसके बारे में discussion करेंगे फिर हमें detail में study करना है पाइरोल के chemical properties chemical properties में हम acidic nature of pyrol का discussion करना है हम यह देखता है कि जो pyrol की जो acidic nature है वो phenol के साथ comparative है तो यह किस तरह से अपना acidic nature शो करता है हम यह देखेंगे उसके बाद electrophilic reactions के साथ हम study करेंगे हम उसकी reduction reactions का study करेंगे oxidation reaction, ring opening reaction, ring expansion reaction and ring opening जो reactions है उसके बारे में study करेंगे तो हम सबसे पहले study करते हैं वच्चो पाइरोल का introduction तो हम यह देखते हैं कि pyrol जो सबसे पहले है वो बोन, oil of bone से हम isolate कर सकते हैं इसको यह सबसे पहले जो isolate किया था वो pyrolisite जो oil of bone है वहां से उसको isolate किया गया था और जो इसका जो natural occurrence है वो बहुत सारे alkalides, vitamin B12, chlorophyll, hemoglobin के जो हीम में जो है protein में उसमें और bilirubin जो blood में हमें मिलता है उसमें इसका pyrol का जो nucleus है वो हमें readily हमें available होता है natural products में और यहां से हम इसको जो है study कर सकते हैं तो बच्चों आगे हम देखें कि इसका जो isolation है वो जो किस क्या method या क्या root फॉलो किया जाता है pyrol के isolation के लिए तो it is generally isolated from oil of bone हमने पहले ही पढ़ लिया है और इसको pyrolisis के थुरू obtain किया जाता है तो हम जब bone oil को pyrolisis करेंगे तो हमें pyrol obtained होगा इसके लिए हमें bone oil जो है उसको alkali मतलब acid और base से alkali and acid से thorough wash करना पड़ेगा ताकि हमें जो next जो extract मिले वो free from extra जो हमें उसमें acidic and basic जो substance impure substance की जो availability है उससे हम free हो सकें और फिर उसका fraction distillation अगर हम कराते हैं तो हमें impure pyrol उपलब्ध होता है impure pyrol free from acidic and basic impurities से रहता है जो fractional distillation के थुरू हमें उपलब्ध होता है उसके बाद अगर हम उसका fusion with koh करा है potassium hydroxide के साइट तो हमें potasio pyrol उपलब्ध होता है जो भी एक form of pyrol है और फिर उसका steam distillation के थुरू हमें pure pyrol उपलब्ध होता है हमें प्राप्थ होता है तो यह जो method है यह जो chart एक root जो है वो हम isolation of pyrol में use करते हैं आगे पढ़े बच्चो तो हम अगर हम structure की बात करें pyrol की तो उसका जो molecular formula होता है वो होता है C4H5N मतलब इसमें 4 carbon है 5 hydrogen है और 1 nitrogen है और इसकी जो structure से हमें पता चलता है कि यह एक dine type like structure रखता है लेकिन अगर यह dine type structure है तो जो dine है उनकी जो main reaction होती है वो addition reaction होती है लेकिन pyrol की जो main reaction है वो electrophilic substitution reaction है यानि pyrol electrophilic substitution reaction शो करता है यानि यह aromatic character शो करता है हम यह जानते हैं बच्चो जो aromatic character शो करते हैं उनकी एक जो specific reaction होती है वो electrophilic substitution reaction होती है और dine character होने की वज़े से ऐसा माना गया था कि addition reaction इसमें show होनी चाहिए लेकिन ऐसा होता नहीं है इसके अलावा हम देखते हैं बच्चो कि इसकी जो resonance energy है वो 87.5 kJ per mole है और जो conjugated dine अगर यह show होता या show अगर यह exhibit करता तो इसकी जो energy है वो around 12.5 kJ per mole होनी चाहिए थी लेकिन यह एक aromatic type characteristic show करता है जो इसी वज़े से इसकी energy 87.5 kJ per mole हमें मिलती है नीचे मैंने कुछ structures draw के हुए हैं यह pyrol के ही structures हैं हम यह देखते हैं कि इसमें जो first जो numbered है वो nitrogen है और nitrogen के उपर lone pair है जो एक hydrogen से जुड़े हैं उसके अलावा हम देखते हैं कि यहाँ पर 4 carbon है और 4 carbon जो है उसके अलावा हम यह देखते हैं कि यहाँ पर इसके अलावा हम यह देखते हैं कि यह जो pie bond है वो all the through ring में fully resonance के तुरू जुड़े हैं resonance structure है यह अगर हम numbering करें इनकी तो heteroatom से start करते हुए one two three four and five इसकी जो रिंग की है वो हम numbering कर सकते हैं साती साती हम देखते हैं कि सभी जो carbon और nitrogen है वो sp2 hybridized है हम यह देखते हैं कि सभी जो nitrogen और carbon है वो sp2 hybridization रखते हैं कि आगे बात करें बच्चों अगर हम इनकी orbital structure को अगर हम discuss करें तो हम यह देखें कि हमारे पास चार carbon है हमारे पास चार carbon है चारो carbon जो है वो एक-एक hydrogen से जुड़े हुए हैं उसके अलावा हमारे पास एक nitrogen है nitrogen भी जो है वो hydrogen से जुड़ा वा है अगर हम carbon को ground state में देखें तो ground state में जो carbon की configuration है वो है 2s2 and 2p2 अगर हम फिर carbon को excited state में देखें तो 2s वाला जो electron है वो p orbital में excite हो जाता है तो हमें यह वाली configuration प्राप्त होती है sp2 hybridization होने की वज़े से 1s का और 2p के orbital यूज हो जाते हैं तो हमारे पास एक orbital जो p का है वो बचता है जो unhybridized रह जाता है जिसमें हम एक electron उपस्तित देखते हैं उसी तरह से अगर हम nitrogen की ground state देखते हैं बच्चों nitrogen की ground state है 2s2 and 2p3 excited state में क्योंकि sp2 hybridization है तो एक जो electron है 2s का वो p orbital में जाके यहां पे excite हो जाता है तो अगर हम sp2 hybridization को 1s and 2p orbital को रहने दे तो एक orbital ऐसा बचता है जिसमें दो electron उपलब्ध हैं यानि carbon में तो एक orbital ऐसा उपलब्ध है जहां एक electron उपलब्ध है और nitrogen में एक orbital ऐसा उपलब्ध है जहां पे हमारे पास 2 electron उपस्तित है तो जैसा कि मैंने orbital diagram में शो किया है हर carbon पे unhybridized p orbital में एक-एक electron उपस्तित है हर carbon में जो है unhybridized p orbital में एक-एक electron उपस्तित है जैसा कि हमने नीचे के orbital diagram में शो किया है उसी तरह nitrogen के एक orbital में 2 nitrogen है और 2 electron है जो कि मैंने यहां पे unhybridized p orbital में शो किये है इस तरह से हमारे पास 4 तो carbon के प्लस 2 nitrogen के हमारे पास total 6 electron उपलब्ध है इसके अलावा discuss करता है कि यह जो electron है यह जो ring में resonance है delocalized है all over the ring यह all over the ring में circulated है delocalized है इस वज़े से यह aromatic character शो करता है इसके अलावा जो 5 जो hydrogen जो है वो अपने अपने atom से sigma bond के तुरू जुड़े वह है चार carbon पे चार hydrogen sigma bond के तुरू है उसके अलावा एक nitrogen के साथ भी hydrogen है जो sigma bond के साथ जुड़ा हुआ है और जो unhybridized p orbital है यह perpendicular to the plane of the ring है हम यह देखते हैं कि unhybridized p orbitals जो भी है वो perpendicular to plane of the ring है तो इस तरह से हम इसको summarize कर सकते हैं आगे बात करें बच्चों हम अगर preparation की बात करें पाइरॉल की तो हम first method पढ़ते हैं इसमें acetylene and ammonia के साथ preparation हम दो molecule of acetylene लेते हैं और one molecule of ammonia लेते हैं तो red hot tube में red hot tube में इनको mix करने के साथ हमें पाइरॉल की प्रापती होती है और hydrogen liberate हो जाती है तो first method of preparation है acetylene and ammonia second method of preparation है from furan furan से हम कैसे पाइरॉल की preparation कर सकते हैं हम one molecule of furan ले रहे हैं and हम ammonia ले रहे हैं इसको alumina में हम 763 Kelvin पे heat किया जाए तो हमें पाइरॉल की प्रापती होती है साथ हमें water भी byproduct मिलता है next method जो है वो है from succinamide हम succinamide के दो forms देखते हैं एक keto form है और एक inol form है keto form जब inol में क्योंकि यहां पे हम इसको दर्शा सकते हैं कि यहां पे एक hydrogen है इस तरह से तो हम अगर इस hydrogen की electron यहां पे jump करवाएं और oxygen की electronegative की वज़े से यह negative charge यहां आ जाता है तो इस hydrogen को यहां पे हम लिख सकते हैं इस तरह से यहां पे double bond आ जाता है और यह inol form में convert हो जाता है तो keto and inol form दो forms है हमारे पास अगर हम उसको zinc dust में हम distillation करें उसका तो हमें ZNO bright product मिलता है और जो main product है वो हमारा pyrrole उपलप्त होता है नेक्स्ट मेथड जो preparation है हमारा वो है 1-4 diketone इसी मेथड को हम कहते हैं पाल नौर synthesis यह बहुत ही important method है और काफी exams में पुछा जाता है इसके लिए हम लेते हैं एक 1-4 diketone species हम यह देख सकते हैं यहां पे 1 and 4 position पे 2 ketone group है देखिए यहां पे 1, 2, 3 and 4 तो 1 and 4 position पे हमारे पास 2 ketone group है अगर हम इनको इस form को इस oxygen के form को negative and positive के form में लिखें तो यहां पे partial positive charge और यहां partial negative charge के प्राप्ती होती है तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं अगर ammonia का कोई भी form एक substituted ammonia जो species है वो हम उसकी उपस्तिते में अगर 1, 4 diketone लें तो यह hydrogen जो है electro negative oxygen के साथ जोड़ना चाहेगा इसी तरह से आगे की step में हम देखें तो जो lone pair है nitrogen के वो दूसरे carbon जो positive charge carbon है उस पे attack करेगा और फिर यह oxygen के जो electron है वो इधर shift हो जाएंगे resonance की वज़े से इसी तरह से जो है हमें ये species प्राप्त होगी जिसमें एक ring structure हमें बनती हुई दिखाई देती है इस ring structure के साथ अगर हम यहां का hydrogen और यहां का OH और इधर का hydrogen और यहां पे OH यानि second position का OH और third position का hydrogen और इसी तरह से हम आगे भी इसको eliminate करें तो हमें two molecules of water का elimination के साथ हमें पाइरोल की प्राप्ती होती है तो बच्चों यह हमारे कुछ methods थे जिसमें हमने synthesis of पाइरोल को समझा हमने यह भी देखा कि हमें पाइरोल कहां उपस्तित मिलता है कहां हमारे nature में इसकी existence है और हमने इसकी structure को भी study किया आगी की class में हम इसके जो है chemical properties को detail में study करेंगी Thank you आगी करेंगी आगी करेंगी